सर्दिया आ रही है और winter vacations में कही जाने का तो plan कर रहे होगे तो क्यों ना इस बार जाओ paradise of earth नहीं नहीं मैं Switzerland की बात नहीं कर रही I am talking about Kashmir जो कि अपने सुन्दर नजारों के लिए जाना जाता है फिर चाहे गर्मी हो, सर्दी हो या कोई भी दूसरे मौसम कश्मीर की सुन्दर तक कभी कम नहीं होती इसकी six day आइटनरी मेरे चैनल पर already uploaded है जो कि आप अपने trip पर use कर सकते हो बट आइटनरी बनाने से पहले कुछ चीजे जाननी ज़रूरी है तो आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगे 12 ऐसी जगा जो आपको अपने कश्मीर ट्रिप में जरूर इंक्लूड करनी चाहिए तो शुरू करें सबसे पहली अक्टिविटी है गुलमर की गंडोला राइट जो किसी फेरी टेल राइट से कम नहीं है ये दुनिया की highest और longest केबल कार्स में से एक है जो कि आपको गुलमर की breathtaking views दिखाता है पहले फेस का जो height है वो 8600 feet के approx है और second phase आपको 13000 feet से भी उपड ले जाता है winter में यहां से snow covered valley का एक mesmerizing view मिलता है और ये आपको पूरे साल देखने को मिलेगा क्यों interesting है ना इसकी booking आप online कर सकते हैं और अगर आप पूरा प्रोसीजर जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर upload गंडोला राइट की वीडियो का vlog भी देख सकते हैं जिसका link description में भी mention है कश्मीर आके अगर आपने दल लेक पर शिकारा राइट नहीं करी तो समझ ये trip अधूरा रह गया ये peaceful lake आपको एक अलग ही दुनिया में ले जाती है सुबह के वक्त और sunset के time पर इसकी खूबसूरती और भी निकरती है इसका ride का duration around 1 hour रहता है जो कि आप bargaining भी कर सकते हैं और इसके end में आपको थोड़ी सी market दिखने को भी मिलेगी जहां से आप shopping कर सकते हो तीसरी activity आपके लिए बहुत amazing है अगर आप adventure के शौकीन है which is snow tracking in पहल गाउं यहां December से फरवरी तक का मौसम snow tracking के लिए best होता है क्योंकि यह पूरा इलाका सुब snow से धका होता है tracking के दोरान आपको पहल गाउं की खूबसूरती का अलग ही नजारा देखने को मिलता है tracking के charges route और group size पर depend करते हैं फूर्थ activity है pony ride जो की आप सोनमर्ग से ताजिवास glacier तक कर सकते हैं यह ride आपको कश्मीर के stunning view के साथ glacier की खूबसूरती का एक अनमोल experience देती है और यहां का fresh air और scenic beauty आपकी कश्मीर trip को और भी यादगार बना देता है यहां पे बहुत सारी activities भी होती है प्लस आप अपने friends और family के साथ यहां पे snow का और भी मज़ा ले सकते हैं अब अगर trip पर जा रहे हो तो stay भी बहुत important है और hotels तो हम सब book करते हैं बट अगर मैं कहूँ आप यहां एक unique stay का experience कर सकते हैं विच इस house boat stay at the lake या नगीन लेग यह house boat चांती और कश्मीरी hospitality का best example है आपको यहां कश्मीरी style interior और lake का सुकून मिलता है इस experience को करने के लिए आप full year अप मज़ा ले सकते हो और even अपकी budget के साब से आप ले सकते हो मैं दोनों में difference बता देती हूँ अगर आप दल लेग पे रह रहे हो तो थोड़ा सा आपको crowdy area मिलेगा नगीन लेग के comparison और नगीन लेग आपको थोड़ा सा cheaper भी पड़ेगा हमने यहां पे नगीन लेग पे stay करा था और यहां से आप अपना एक और जो most important चीज है vegetable market का भी आप सुबह सुबह जाके मजा ले सकते हो इसका detail experience जानने के लिए आप मेरी houseboat stay की video भी देख सकते हो moving on to another fun activity जो की skiing और snowboarding in Gulmarg है जो की इस activity के लिए एक perfect spot है और यहां के snow slopes, beginners और professional दोनों के लिए ideal है December से February का वक्त skiing के लिए सबसे अच्छा होता है जब यहां fresh snow होती है और tension ना ले क्योंकि यहां आपको सार equipment मिलेंगे और साथ ही साथ guide भी जो की activity करते समय safety ensure करता है अब अगर winter में कश्मीर जा रहे हो तो Gulmarg में एक frozen waterfall देखने का experience आपको कश्मीर की ठंड और खूपसूरती दोनों का असली मजा देगा यह waterfall December से फरवरी के बीच पूरी तरह freeze हो जाता है और इसका view एक दम magical लगता है यहाँ आपको सिर्फ nature की beauty enjoy करनी है और इसमें कोई extra cost नहीं लगता इट इस a perfect spot for nature lover and photographers बढ़ते हैं एक और सुन्दर जगा की तरह बिताव वैली जहां lush free meadows and snow covered peaks बहुत famous है और यह वही जगह है जहां बिताव मूवी सनी देवल की first movie shoot होई थी और even आप जब बिताव वैली विजिट कर रहे हैं तो आप में सुनाओगा ABC वैली तीनों वैली को विजिट कर सकते हैं बट इतना घूम घूम कर ठक गए होगे नहीं नहीं जल नहीं naturally made apple juice लीजिए जो कि आपको मिलेगा apple valley जिसका टेस्ट बिलकुल unique होता है यहां के apples organic और fresh होते हैं यह एक refreshing drink है जो आपकी trip में एक special taste add कर देता है अब juice try कर लिया तो इखाना पीछे क्यो रहना चाहिए इसलिए कश्मीरी cuisine का मजा लिये बिना कश्मीर trip complete नहीं हो सकता रोगन जोश, कश्मीरी दमालू, हवा, नून चाए, गोश तबा और सी कबाब जैसी dishes यहां के authentic flavors का perfect example है यह आपको काफी local restaurant में easily मिल जाएगी और एक बार यह dishes try करना तो बनता है बढ़ते हैं ऐसी जगा की तरफ चो आपका दिल garden garden कर देगा which is tulip garden in श्री नगर जो सिर्फ अप्रेल के महीने में open होता है यहां अलग-अलग रंगों के हजारों tulips देखने को मिलते हैं यह garden सिर्फ कुछ ही weeks के लिए open होता है और entry fees around 50 rupees से 100 rupees होती है अगर आप अप्रेल के मन्थ में कश्मीर घूमने जा रहे हो तो यह garden miss मत करना अगर आप house boat stay या शिकारा right करेंगे तो साथ ही साथ दल लेक के floating market को भी जरूर explore करें यहां sellers अपने boards में fruits, vegetables और कश्मीरी crafts बेचते हैं और यहां यह market एकदम lively होता है यह market सुबह 4 बज़े से start हो जाती है और आप जरूर try करें कि आप 7 बज़े तक अगर पहुचेंगे तो आपको कुछ नहीं मिलेगा तो try करें आप 5 बज़े के around वहां पहुच जाएं यहां आप vegetables और fruits की shopping कर सकते हैं बट prices vary करते हैं बट view तो priceless है तो दोस्तो यह थी कश्मीर की must to do things जो आपकी कश्मीर ट्रिप को एकदम magical और memorable बना देगी आपको कौन सी activity सबसे ज़्यादा पसंद आई कमेंट में बताएं और अगर यह वीडियो आपको informative लगी हो तो like और subscribe ज़रूर करना मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाई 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 शबा खैर